मैडम ulhasnagar की एजुकेशन संस्था है ए स्टेप संस्था, उसकी आज कोर कमेटी की यहाँ पर मीटिंग बुलाई गई थी। किन विषयों पर आज चर्चा की गई और क्या कहेंगे, उस मीटिंग में क्या निर्णय लिया गया?
ए स्टेप यानी association of students, teachers, parents and educators. ये जो एसोसिएशन है इसमें करीबन ulhasnagar के 40 टू 45 स्कूल्स हैं, जो प्राइवेट स्कूल्स हैं वो आते हैं। तो आज हम uh, सभी की एसोसिएशन की मंथली मीटिंग थी जिसमें uh, कुछ इम्पोर्टेंट विषयों पे डिस्कशन की गई। जैसे सबसे पहले तो ये था कि वैक्सीनेशन, जैसे सब लोगों के लिए या सीनियर सिटीजन्स के लिए वैक्सीनेशंस की अरेंजमेंट की गई है, वैसे ही एसोसिएशन की मीटिंग में ये भी पॉइंट डिस्कस की गई कि जो टीचर्स हैं वो भी एक्चुअली फ्रंट लाइन वॉरियर्स ही हैं, क्योंकि और अभी जैसे कि अप्रैल महीने में टेंथ के बोर्ड एग्ज़ाम चालू होने वाले हैं, तो हमारी कॉरपोरेशन कमिश्नर से यही डिमांड रहेगी कि उससे पहले जो टीचर्स हैं उन, उनके लिए जो वैक्सीनेशन है उनका प्रोविज़न किया जाए और सारे टीचर्स और स्कूल एडमिन्स को वैक्सीनेशन दी जाए। और उसके साथ-साथ जैसे कि अभी ऑनलाइन लेक्चर्स चालू हैं जूम पे, तो स्कूल्स को, बहुत सारे स्कूल्स को जो बड़े स्टैंडर्ड्स हैं उनके लेक्चर्स लेने में काफ़ी सारी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। जैसे काफ़ी सारे पेरेंट्स के या टीचर्स की ये कंप्लेन है कि बहुत सारे ऐसे ही फेक आईडी से बच्चे एंटर कर लेते हैं लेक्चर्स में एंड फिर स्क्रीनशॉट्स वगैरह निकालते हैं और बहुत सारी ऐसी एक्टिविटीज़ की जाती हैं लेक्चर्स के दौरान जो नहीं होनी चाहिए, जो एक्चुअली लीगली भी सही नहीं है। तो एसोसिएशन की तरफ से हमने ये भी डिसाइड किया है कि कमिश्नर ऑफ पुलिस और हायर अथॉरिटीज़ को हम राइटिंग में कम्युनिकेशन करने वाले हैं, ये जो प्रॉब्लम है जो सब स्कूल्स फेस कर रहे हैं, और इसका जो भी सॉल्यूशन जल्द से जल्द ताकि हमें मिल पाए, because teaching is a very respectful profession और टीचर्स को टीज़ करना या बच्चों के स्क्रीनशॉट्स निकालना ये लीगली भी अलाउड नहीं है, तो ये चीज़ें बिल्कुल टॉलरेट नहीं की जाएंगी। मैं आपके माध्यम से सभी पेरेंट्स को यही बताना चाहती हूँ कि आप थोड़ा अपने बच्चों के ऊपर डिसिप्लिन रखें। अगर ऐसी कोई चीज़ें आपके आसपास में भी हो रही है कि कुछ बच्चे अगर उस कॉलेज या स्कूल में नहीं पढ़ते हैं और फिर भी वो लिंक लेकर उस लेक्चर में एंटर होकर अगर ये सब हरकतें कर रहे हैं, तो अभी ये सब चीज़ें टॉलरेट नहीं की जाएंगी और इन सब चीज़ों पे स्ट्रिक्ट एक्शंस लिए जाएंगे।
साथ ही साथ जो फ़ीस का मामला है, जैसे आप सभी जानते हैं कि जब से कोविड स्टार्ट हुआ है, स्कूल्स कॉलेजेस जो कि एक सिटी की डेवलपमेंट के लिए बहुत इम्पोर्टेंट रोल प्ले करते हैं, तो बिल्कुल ही बंद हो चुके हैं। और जहाँ तक फ़ीस का कनेक्शन है तो पेरेंट्स फ़ीस नहीं पे कर रहे हैं। जब तक लॉकडाउन की बात थी सबकी सिचुएशंस ख़राब थी, बट अभी अनलॉकडाउन हो चुका है तो सारे पेरेंट्स से भी यही रिक्वेस्ट है कि आप अपने जो फ़ीस के ड्यूज़ हैं, क्योंकि वैसे भी आप देखेंगे कि सारे स्कूल्स ने ऑलमोस्ट 25 टू 30 परसेंट जो उनकी फ़ीस है वो ऑलमोस्ट वेव कर दी है। जैसे जो फैसिलिटी स्कूल नहीं दे पा रहा है वो फ़ीस चार्ज नहीं की जानी है, लेकिन जो बेसिक फ़ीस है, क्योंकि स्कूल चलना और टीचर की सैलरीज़ भी बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट हैं, तो वो फ़ीस आप पे करिए। लास्ट सुप्रीम कोर्ट का भी यही वर्डिक्ट आया है कि हंड्रेड परसेंट फ़ीस पेरेंट्स से लेनी है, तो सभी पेरेंट्स से भी मैं ये रिक्वेस्ट करूँगी कि टीचर की जो बेसिक नेसेसिटीज़ हैं उनका जो लाइफस्टाइल है वो भी बहुत ज़रूरी है, और स्कूल चलाने के लिए भी जो नॉमिनल फ़ीस हैं वो प्लीज़ पे करिए। तो ये सारी बातों पे चर्चा हुई और सारे स्कूल।